इस वक्त Maharashtra की राजनीति में हलचल मची हुई है। पिछले साल मुख्यमंत्री Eknath Shinde ने आधे से ज्यादा विधायकों को अपनी तरफ करके Uddhav Thackeray को उनकी कुर्सी से ही हटा दिया था, लेकिन अब दोनों ही पार्टी दो हज़ार चौबीस के लोकसभा में जुटी हुई है। हाल ही में शरद पवार ने दावा किया कि राज्य और देश में बीजेपी विरोधी माहौल चल रहा है। इन्होंने कहा कि Maharashtra की चालीस लोकसभा सीटों में से चौंतीस पर एम वी ए की जीत का अनुमान लगाया जा सकता है। शरद पवार ने आगे कहा कि एम वी ए विपक्षी दलों को एक साथ लाने की कोशिश कर रही है ताकि बीजेपी का मुकाबला किया जा सके, लेकिन स्थानीय समीकरण में कुछ मुश्किलें हैं और NCP की मुख्य प्रतिद्वंदी Congress थी, लेकिन दोनों दलों ने ऐसी मुश्किलों को पार कर लिया है। दूसरी तरफ Uddhav Thackeray भी दावा कर रहे हैं कि मुझे यकीन है अगर आज चुनाव होते हैं तो एम वी ए चालीस सीटें जीतेगी। इस बीच Maharashtra के मुख्यमंत्री Eknath Shinde ने Maharashtra लोकसभा चुनावों के आंकड़ों को खारिज करते हुए कहा कि इन्हें पता भी है कि आंकड़े कैसे निकाले जाते हैं। शिंदे ने कहा, इन्होंने हाल ही में हुए स्थानीय निकाय चुनावों के नतीजों पर विचार नहीं किया, जिसमें हमारी जबरदस्त जीत हुई है। सी एम शिंदे ने कहा कि एम वी ए सरकार ने अपने कार्यकाल में काम नहीं किया, जबकि हम उनके बैकलॉग को कवर करने के लिए दुगनी तेजी से काम कर रहे हैं। फिर लोग हमें वोट क्यों नहीं देंगे और हम दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनावों में सभी रिकॉर्ड तोड़ देंगे। सी एम ने तंज कसते हुए कहा कि राजनीति में दो और दो हमेशा चार नहीं होते।